टायर्स के दुनिया में ऐसे जीब हो गरीब टायर्स जिन्नी देखने के बाद आपके मूँ से सिर्फ ये निकलेगा ऐसे भी टायर्स होते हैं क्या भला क्या हो अगर किसी गाड़ी के टायर रबर के ना होकर बरफ के बने हो सुनकर बड़ा अजीब लगा ना लेकिन जो टायर्स आप अभी देख रहे हो ये कोई मजाग नहीं है ये टायर्स सच में बरफ के बने है लेकसस नाम के एक फॉरेनर कंपनी ने दुनिया के सबसे पहले फ्रूजन वाटर से बने टायर बना डाले जिनकी सबसे कमाल बात तो ये है कि इनको गाड़ी चलाने में इस्तेमाल भी किया जा सकता है पांच दिनों तक डीप फ्रिज में माइनस 30 डीजरी सेलसियस तक ठंडा करने पर बड़े हुनर्मन तरीकों से इसको एक टायर का रूप दे दिया जाता है जो सच में कमाल की बात है अब बात करते हैं ऐसे लीडियार्ड नाम के ऐसे वील्स की जो लगबग हर एक डिरेक्शन में मूव कर सकता है इस गाड़ी को ऐसे टायर से लैस किया गया है वो अपनी जगह पर आगे पीछे दाएं बाएं लगातार हर एक दिशा में असानी से मुड़ सकता है ऐसे टायर्स की एक बड़ी दिक्कत यह है कि ये टायर्स अपनी जगह पर मूवेंट ना करके इसकी ट्यूब जो है वो मूवेंट करती है ऐसे में ज्यादा मुवमेंट की वज़े से इनका रबर इजीली डैमेज हो जाता है अब जब अजीबो गरीब टायर की बात चली रही है तो ऐसे टायर हमारे लिस्ट का हिस्सा ना बने ऐसा बला हो सकता है आप भी इन square shaped टायर को देखकर चौंग उठे होंगे न इनको बनाने वालों ने इनकी ऐसी shape देकर ऐसा सूचा था कि वो लोग टायर की दुनिया में ऐसे अनुखे टायर पीश करके करांती ला देंगे लेकिन जनाव ऐसे टायर से किसी की गाड़ी कहां चलेगी इनको सेकडो टिस्टिंग के बाद इन टायर को फेकना ज़ादा उचित लगा खासतार पर military की गाड़ीओं के लिए बनाए गए special reconfigurable tires जिनके नाम से आप समझ गए होंगे इनकी खासियत क्या होगी ये tires चलती गाड़ी में अपनी goal shape से triangle shape में आ सकते हैं इसके लिए इसके घंटों की नहीं बलकि महज कुछ seconds की जुरूरत पड़ती है इस तरह के tires से military की गाड़ीओं को tough surface पर गाड़ी चलाने में असानी होती है हमारे वीडियो को समाप्त करते हुए अब आपको ले चलते हैं हमारे लिस्ट के आखरी special tire की ओर जिनको खास्त और पर puncture free और stability को ध्यान में रखकर बनाए गया है इस तरह के tire को सैनिकों की गाड़ीओं में इस्तमाल किया जाता है क्योंकि इस से दुश्मनों की बंदूकों से निगलने वाली गूलियों से गाड़ी के tire puncture होने की संभावना पूरी तरह से खत्म हो जाती है साथी इस तरह के tire की stability भी आम tire से कहीं जादा है जो हर हाल में ऐसे tire successful है क्योंकि जादा है